Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope guys आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल Good Karma 1111 में। गाइस आज की रीडिंग का टॉपिक है कि लोग आपके चेहरे और हाव भाव को देखकर क्या सोचते हैं। ओके, लोग आपके चेहरे और हाव भाव को देखकर क्या सोचते हैं वही हम देखेंगे। टाइमलेस रीडिंग है तो जब मिलेगी तब रेजोनेट करेगी। साथ ही जेंडर बेस्ड रीडिंग नहीं है तो आप लड़के हैं लड़की हैं दोनों के साथ रेजोनेट करेगी। जर्नल कलेक्टिव रीडिंग है सो प्लीज़ ओपन माइंड होके देखिएगा, जितना रेजोनेट करता है उतना ही रखिए, बाकी का छोड़ दीजिए। ओके ओके, फर्स्ट कार्ड आया है क्वीन ऑफ सोर्ड्स। आप काफ़ी ज़्यादा गुस्सैल हैं या काफ़ी क्लियर कट पर्सन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड, मतलब काफ़ी स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी का इंसान जो सीधी अपनी बात रखता है, जिसकी नज़रें जो है बहुत तेज़ है, ओके, जिसकी नज़रों से झूठ बच नहीं सकता, ऐसा मैं कह सकती हूँ। मतलब आप एक ऐसे इंसान हैं जो अपने हिसाब से चलता है बेसिकली। अगर गुस्से में आया, अगर जैसे होता नहीं है कि मन किया तो बड़ी से बड़ी चीज़ छोड़ दी, और जब गुस्सा आया तो फिर आप अच्छे से सुना दें, वो वाली चीज़ है। फिर तो आप वो जो पुरानी पिछली जो छोटी मोटी बातें भी हुई हैं ना, वो भी निकाल निकाल के बता दें। कार्ड्स खुद ही गिर रहे हैं। ओके, काफ़ी एडवेंचर लवर हैं, इंडिपेंडेंट हैं, सेल्फ इंडिपेंडेंट पर्सन है और अपना काम अपने हिसाब से करना, अपनी ज़िम्मेदारी अपनी आप उठाना, वो चीज़ें आपको ज़्यादा पसंद हैं। टाइम मैनेजमेंट में काफ़ी अच्छे हो, ओके। और मुझे ऐसा लग रहा है कि आप जो है, मतलब अगर वुमेन भी हैं तो ऐसा मुझे लग रहा है वर्किंग होंगी, और मेन है तो ऑब्वियसली बात है वर्किंग होंगे, बट यहाँ पे ना मुझे वो बिजनेस से ज़्यादा ना जॉब वाली चीज़ें लग रही हैं कि नाइन टू फाइव की जॉब करते हो, ऐसा हो सकता है। स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी के पर्सन हो, मतलब किसी से डरना नहीं, अपनी बात साफ कहना। और आप एक ऐसे पर्सन हैं जिस पे ना ईश्वर की प्रोटेक्शन है, ओके, ईश्वर की प्रोटेक्शन मिली हुई है, आप एक ऐसे व्यक्ति हैं। अपनी लव वन से आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, मतलब अपनी फैमिली से, अपने लव वंस जो भी हैं उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, उनके लिए सब कुछ कर देना, वो वाली चीज़ें हैं कि अगर किसी को दिल दिया है तो फिर बिल्कुल ही जान भी दे देनी, वो गाना है ना वैसा। यहाँ पे सन की एनर्जी ऑलरेडी लग रही थी सनफ्लावर से, बट यहाँ पे सन आ गया है तो एक सन की तरह चमकते हो। एक लीडरशिप क्वालिटी है आपके अंदर, काफ़ी अच्छे लीडर हो। कम्युनिकेशन आपकी स्किल जो है वो काफ़ी अच्छी होगी, ड्रेसिंग स्टाइल आपका बहुत अच्छा है। हेल्प करने पे आओ तो आप हेल्प करते हो, लेकिन ना आप थोड़े बोल्ड टाइप के पर्सन हो, तो लोग आपसे हेल्प मांगने से पहले ना डरते होंगे। मतलब वो कहते हैं ना जैसे हमारे घर में फादर होते हैं कि वो बहुत करते हैं, लेकिन वो उनका जो वो स्ट्रिक्ट नेचर होता है ना, जिसकी वजह से थोड़ा डर लगता है कि इनसे बोले नहीं बोले, वो होता है ना, स्पेशली लड़कों को ज़्यादा डर लगता है, है ना। लड़कियां तो पापा की परी होती हैं तो उनको इतना नहीं लगता है, लेकिन हाँ लड़कों को बहुत लगता है। तो वो एक एग्ज़ाम्पल के लिए बताया है, आप प्लीज़ माइंड मत करना, ना ही ज़्यादा पर्सनल लेना, बट ये चीज़ है कि आ, होता है ना कि फादर से बहुत ज़्यादा डर लगता है, तो वही चीज़ है कि अगर आप वुमेन भी हैं ना तब भी आपके अंदर ये है कि बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, क्लियर कट हो, इंडिपेंडेंट हो, आप प्रिंसिपल हो सकते हो, आप टीचर हो सकते हो, ओके, एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब में हो किसी तरीके की, स्पोर्ट्स टीचर भी हो सकते हो, ओके। और एक लीडरशिप क्वालिटी वो वाली चीज़ है कि एकदम स्ट्रिक्ट पर्सन जो होते हैं ना, वो वाली चीज़ें हैं। आप आर्ग्यूमेंट में भी बहुत माहिर होंगे और गुस्सा आपकी नाक पे रहता होगा आपका, मतलब वो फेस फीचर भी ना ऐसे है कि मतलब दिखती है, मैच्योरिटी दिखती है, चाहे एज ज़्यादा ना हो बट फिर भी मैच्योरिटी है। दूसरी चीज़ ये है कि आपके फेस पे ही दिखता है कि आप ना थोड़े गुस्सैल हैं, या, या मैं कहूँ प्लीज़ बुरा मत मानना, बट लोगों को लगता है कि खड़ूस टाइप का पर्सन है बहुत ज़्यादा, या वो कहते हैं ना कि आ, बहुत ही एरोगेंट टाइप का पर्सन होगा, घमंडी, ओके। तो प्लीज़ माइंड मत करना, बट हाँ उन्हें ऐसा लगता है। लेकिन आप जिनसे प्यार करते हैं ना उनके लिए जान भी दे देना, उनके लिए तो मतलब पूरी दुनिया एक तरफ और वो लोग एक तरफ, वो वाली चीज़ें हैं। तो आप दिखाते हो, आप शो करते हो, बट उतना ना कर पाते हो, ऐसा हो सकता है। आपको चीज़ें बुरी लगती हैं लेकिन शायद आप उतना उस तरीके से बोल नहीं पाते। वो होता है ना कि आप हो, आप स्ट्रिक्ट हो, लेकिन आप उसके ही साथ साथ थोड़ा सॉफ्ट स्पोकन भी हो, या आपके अंदर भी इमोशंस हैं, बट लोगों को लगता है कि नहीं इस व्यक्ति के अंदर इमोशंस ही नहीं है, मतलब ये व्यक्ति बहुत खड़ूस है, ये व्यक्ति बहुत हार्ड है, ओके। तो वो चीज़ लगती है उन्हें, जिसकी वजह से ना कभी-कभी क्या होता है, गलत फहमियाँ बहुत ज़्यादा हो जाती हों आपकी लोगों के साथ, या लोग गलत ले जाते हों आपको, ऐसा हो सकता है। इसलिए आप ट्राई करते होंगे कि आपका जो ये सख्त मिजाजी जो ये नेचर है ना, आप उसको थोड़ा सा सॉफ्ट करने का ट्राई करते होंगे, बट वो नहीं हो पाता है। जो चीज़ें हैं मतलब आपको सच पसंद है कि सच बोलो, सच की राह पे चलो या गलत मत करो, आप थोड़े उस टाइप के पर्सन हो। तो आपसे ना वो चीज़ें होती नहीं है कि शुगर कोट किया जाए, या मतलब आपसे वो चीज़ें नहीं होती कि किसी की चमचागिरी की जाए। तो इस वजह से ये चीज़ें हो जाती है कि लोग आपको गलत ले जाते हैं, मतलब आपकी इंटेंशन वैसी नहीं होती लेकिन लोग ले जाते हैं, और इसी वजह से वो हेल्प मांगने से पहले ना दस बार ही आपसे सोचते हैं। एडवेंचर करना आपको बहुत पसंद है, एडवेंचर लवर हो, एडवेंचर करना। और अगर लड़कियां भी हैं ना, मतलब अगर आप वुमेन भी हैं, तभी मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको ना बुलेट बाइक का शौक़ होगा, या आपको बाइक राइडिंग पसंद होगी या चलानी आती होगी, ऐसा हो सकता है। वो चीज़ है कि आपको ना ये चीज़ समझ आ गई कि लोग आपको बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं, ओके। कि मतलब ये चीज़ है आपके अंदर कि आप बहुत ना मतलब क्लियर कट हो, आप स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, आप गलत नहीं देख सकते, आप गलत बोल नहीं सकते, गलत सुन नहीं सकते, जो एक लीडरशिप क्वालिटी होती है। तो उसकी वजह से ना जब चीज़ें रिलेशन ख़राब होने लगे, जब आपको समझ आने लगा कि आपका इतना सख्त मिजाजी होना गलत है, फैमिली के लिए भी गलत हो रहा है या बाहर भी चीज़ें ठीक नहीं हो रही हैं, तो आपने थोड़ा बहुत ना एडजस्टमेंट करने का ट्राई किया है, बट फिर भी चीज़ें ठीक नहीं होती तो आप कहते हो कि जब दुनिया ही नहीं सुधर रही है, लोगों के लिए कर लो, फिर भी वो वैल्यू नहीं कर रहे, तो मैं तो वैसे ही रहूँगा या रहूँगी, मतलब फिर आप अपनी ही उस पावर में आ गए। तो एक सन की तरह चमकते हो आप, दिखने में बहुत सुंदर होंगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड, मतलब फेस पे एक तेज है, दिखने में बहुत सुंदर होंगे, आंखें बहुत सुंदर होगी, या आपकी स्माइल बहुत अच्छी हो सकती है, ओके। और देख लेते हैं, काफ़ी इंडिपेंडेंट हो, आपको ना हेल्प लेना पसंद नहीं है, आप हेल्प कर दोगे लेकिन हेल्प लेने में ना थोड़ा आपको प्रॉब्लम आती होगी।
तो वही चीज़ आ गई कि लोगों को ऐसा लगता है कि भाई ये इंसान ना अपने आप में बहुत ही महान व्यक्ति है कि ये हेल्प कर देगा, लेकिन हेल्प मांगने में से शर्म आती है, या कितना भी ये फंसा हुआ रहे लेकिन ये हेल्प नहीं मांगेगा किसी से। जबकि आपको ये लगता है कि मैं हेल्प मांगू तो किस मुंह से मांगू, मतलब आपको आती ही नहीं होगी, ऐसा हो सकता है। और यहाँ पे इंट्रोवर्ट हो ऐसा हो सकता है, बट एक्सट्रोवर्ट भी हो सकते हैं, तो गुस्सा बहुत तेज़ आता होगा, फिर ना आओ देखा ना ताओ देखा सुना दी। वी से आता हो आपका नाम, ऐसा हो सकता है। एस से आता हो, ऐसा हो सकता है। और टाइम पंक्चुअलिटी में आप बहुत हो, मतलब लेट नहीं हो ना, कुछ भी हो जाए पर लेट नहीं हो सकते आप किसी भी चीज़ के लिए। तो टाइम से पहले पहुंचना, टाइम से पहले चीज़ें ख़त्म करना, ये चीज़ें आपको ज़्यादा पसंद है। कंस्ट्रक्शन रिलेटेड आपका वर्क हो सकता है, किसी कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वर्क में हो, या आपका व्हीकल का शोरूम हो सकता है, टूर एंड ट्रैवल से रिलेटेड आपका वर्क हो सकता है, बैंक में जॉब करते हो ऐसा हो सकता है, टीचर हो सकते हो, काउंसलर हो सकते हो। मुझे प्रिंसिपल वाली ज़्यादा वाइब्स आ रही है, प्रिंसिपल, स्पोर्ट्स टीचर जो होते हैं, एग्रीकल्चर फैमिली से बिलोंग करते हो ऐसा हो सकता है, क्रिएटिव फील्ड से भी हो सकते हो, आप पहाड़ी एरिया से बिलोंग करते हो ऐसा हो सकता है, या समुद्री जगह जहाँ हो, जैसे मुंबई, ओके, शिमला, मंसूरी, देहरादून, ऐसी जगह से बिलोंग करते हो ऐसा हो सकता है। हिमाचल, गोवा, ओके, समुद्री जगह से भी हो सकते हैं, या आपको बहुत पसंद हो, आपको नेचर वॉक करना बहुत पसंद होगा, मतलब अकेले रहना, मी टाइम आपको ज़्यादा पसंद होगा, ज़्यादा आप लोगों के साथ चिट चैट करना, ज़्यादा गॉसिपिंग वगैरह इन सब चीज़ों में नहीं होंगे। एनिमल लवर हो सकते हो, या आपके पास खुद की पेट हो, कैट हो स्पेशली, जिसमें कैट हो आपके पास खुद की, ऐसा हो सकता है कि आपने पाल रखी हो, ऐसा हो सकता है। आपको हाई बीपी प्रॉब्लम हो सकता है, ओके। ये थोड़ी बहुत जो चीज़ें चैनल हो रही हैं वो मैं बता रही हूँ, बाकी आपके फेस के जो फीचर हैं उन्हें देख के या फेस के जो हाव भाव हैं उन्हें देख के तो उन्हें लगता ही है कि आप खा जाओगे, मतलब उन्हें गलत फहमियाँ ही है। वो होता नहीं है कि किसी किसी के फेस पे इतना गुस्सा रहता है, या वो होता ही नॉर्मल इंसान खड़ा है बट फिर भी उसको देख के लग रहा है कि अरे ये बड़ा गुस्से वाला इंसान है, वो वाली चीज़ है कि लोग बहुत जल्दी इंटरेक्ट नहीं कर पाते होंगे आपसे, ओके। जो एक्स्ट्रा मैसेज मुझे मिल रहे हैं वो मैं बता रही हूँ, जैसे हाई बीपी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि गुस्सा बहुत तेज़ आता है, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको ना पसीना बहुत आता हो, बहुत जल्दी मतलब आता हो, ये चीज़ हो सकती है। पता नहीं किससे रेजोनेट करेगा, तो प्लीज़ माइंड मत करना जो चीज़ चैनल हो रही है कि मतलब बहुत ज़्यादा आपको गर्मी लगती हो, ऐसा हो सकता है।
ओके, कि मतलब ठंड का टाइम चल रहा है उसमें भी आप सिंगल टी शर्ट में या सिंगल, सिंगल कुर्ती में आप घूम रहे हो, वो चीज़ हो सकती है कि मतलब ठंड बहुत कम लगती हो, ऐसा हो सकता है। पता नहीं किससे रेजोनेट करेगा गाइस। आपको ज्वेलरी का बहुत शौक होगा, ज्वेलरी का बहुत शौक होगा आपको। देख लेते हैं और कुछ अगर आता है तो। आपके चेहरे और हाव भाव को देखकर लोग क्या सोचते हैं। आंखें आपकी बहुत सुंदर हैं, आंखें बहुत सुंदर आंखें हैं, बड़ी बड़ी आंखें जो होती है ना वो होंगी, बहुत बड़ी आंखें, मतलब आंखें बहुत, जैसे वो आ, बंगाली गर्ल्स जो होती हैं कोलकाता की, उनकी आंखें देखिए कितनी सुंदर होती हैं। ऐसा हो सकता है कि आपकी आंखें बहुत सुंदर हों, आप दिखने में बहुत सुंदर होंगे। रेड कलर पहनना आपको बहुत ज़्यादा पसंद होगा। या मास्टर, मैंने कहा था ना प्रिंसिपल या कोई हाईली पोस्ट पे हो सकते हो आप, किसी गवर्नमेंट सेक्टर में हो, ऐसा हो सकता है। क्रिएटिव फील्ड में भी हो सकते हो, बट बहुत स्ट्रिक्ट हो। अगर आप टीचर भी हो ना तो बहुत ही सख्त वाले टीचर हो, मतलब बच्चा बच्चा आपसे डरता हो, ऐसा वाला है सीन। और रिस्क टेक करो, लाइफ में रिस्क लेने से डर नहीं लगता। लेकिन सोरो की एनर्जी इसलिए भी आई है कि आपका ना मतलब ये चीज़ है कि आप बहुत अकेलापन फील करते हो, क्योंकि लोग आपको बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं। साथ ही वो चीज़ कभी-कभी झलकती भी है, लोगों को दिखती भी है, या लोग सोचते हैं आपको जब देखते हैं कि ये व्यक्ति जो है ना ये अकेला क्यों रहता है, या ये व्यक्ति अकेला रहता है तो ऐसे बुरा लगता होगा। तो वो चीज़ें हैं कि लोगों के ख्याल रहते हैं आपको लेकर कि इसका ये ऐसा नेचर है ना इसलिए ये अकेला रहता है, या इसलिए इससे कोई बात करना पसंद नहीं करता। बट कोई तारीफ़ करते हैं कि ये अपने मी टाइम में रहता है, देखो इसने कितनी नॉलेज बढ़ा रखी है, कितना इंटेलिजेंट है, मास्टर है, इसके पास चले जाओ, इसके पास हर सवाल का जवाब होगा, मास्टर आया है ना तो आपके पास चले जाओ, आपके पास हर समस्या का समाधान है, या आप किसी भी टॉपिक पे बात कर सकते हो। आप जिस भी फील्ड से हो ना उससे हट के भी जो और फील्ड है उसकी भी थोड़ी थोड़ी नॉलेज आप रखते हो, तो आप किसी भी टॉपिक पे इजीली बात कर सकते हो। लेकिन वही है ना कि लोग गलत ले जाते हैं आपका फेस देख के, या आपको देखते हैं ना तो उन्हें यही लगता है कि बहुत सख्त है, या आपका जो बात करने का टोन है ना, आप नॉर्मली बात कर रहे हो, लेकिन वो इतना हार्ड होगा ना कि लोगों को ऐसा लगता है यार ये ना बात करने में ठीक नहीं है। I hope आप समझ पा रहे होंगे इस चीज़ को कि आप तो नॉर्मली बोल रहे हो, आप आराम से बोल रहे हो, लेकिन लोग गलत ले जा रहे हैं। लोग सोच रहे हैं कि ये कैसे जवाब दे रहा है, या इसको थोड़ा प्यार से बात करना नहीं आता, या ये कितना हार्ड है। तो वो चीज़ें जो है ना कि लोग अजम्पशन बना लेते हैं ओके, तो वो चीज़ है मुझे दिख रही कि आप उतने हो नहीं जितना लोगों ने बना रखा है, जितना आपकी पर्सनैलिटी को देख के, जितना आपके चेहरे, आपके हाव भाव को देख के लोगों को डर लगता है आपसे। ओके, साथ ही आप बहुत शेयरिंग नेचर रखते हो, मतलब वो है कि आप हेल्पिंग हैंड हो, मतलब आपको हेल्प करना बहुत पसंद है और जब कोई आपके पास आता है आप हेल्प करते हो, तो एक वो भी पॉइंट हो सकता है या वो चीज़ भी हो सकती है इसमें कि आपके हाव भाव आपको देख के लग रहा है लोगों को कि बहुत सख्त है या ये बहुत खड़ूस इंसान है या ये ये ना हमारी हेल्प नहीं करेगा, लेकिन जब वो आपसे बात कर रहे हैं तो आप बहुत प्यार से बात कर रहे हो, बहुत पोलाइटली बात कर रहे हो, आप हेल्प कर रहे हो, तो क्या हुआ कि सोच चेंज हो गई एकदम से। तो वो चीज़ है कि भाई इसको जज मत करो, है ना। तो वो कहते हैं ना कि किताब को उसकी कवर से जज नहीं करना चाहिए, वो कहते हैं ना। तो वही चीज़ मुझे लग रही है कि आपको ना लोग आपको देख के जज करते हैं, लेकिन जैसे आप हो, आपका नेचर है कि शेयर करना, हेल्प करना, वहीं उसके उलट ये भी चीज़ें होती है कि भाई आप मांग नहीं पाते हो। सो या गाइस मुझे यही दिख रहा है एंड I hope आपको रीडिंग समझ आई होगी। अगर मैं आपके बर्थ डेट की बात करूँ, आठ सत्रह छब्बीस हो सकती है, नौ अठारह सत्ताईस, चार तेरह इकतीस, सात सोलह पच्चीस और तीन बारह इक्कीस हो सकती है, पाँच चौदह तेईस हो सकती है। यही मुझे बर्थ डेट दिख रही है। अगर मैं बर्थ मंथ की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है फरवरी, मार्च, अप्रैल और अगस्त, सितंबर, जुलाई और यहाँ पे हो सकता है नवंबर। यही मुझे बर्थ मंथ दिख रहे हैं। जो बर्थ मंथ और बर्थ डेट मैंने बताई है, अगर वो रेजोनेट नहीं करती, स्टिल रीडिंग रेजोनेट करेगी। ज़ोडिएक साइन की बात की जाए, यहाँ अर्थ साइन है या फायर साइन है, एयर साइन है और यहाँ पे वाटर साइन भी दिख रहा है। तो ज़ोडिएक साइन यहाँ सारे ही मौजूद हैं, स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन नहीं बताऊंगी। या गाइज I hope reading अच्छी लगी हो, रेजोनेट की हो की हो तो प्लीज़ like share comment कर देना। चैनल को subscribe ज़रूर करना, मुझे ज़रूर बताना रीडिंग कैसी लगी। मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग के साथ, तब तक के लिए बाय।